शीरदेवी के निधन की खबर से हर कोई सदमे में हैं। उनके पारवारेक दोस्त इस बारे में बात करते हुए भावक हो जा रहे हैं। शीरदेवी की बात करते हुए भावक हो गए कोमल नहटा। Zee News के मुंबाई स्टूडियो में कोमल नहटा रोने लगे। कोमल नहटा आज सुबह शीरदेवी पर बात करते हुए भावक हुए। फिल्म समीक शक कोमल नहटा, बोनी कपूर और शीरदेवी के पारिवारेक दोस्त हैं। शीरदेवी के साथ बिताए पलों को याद करते हुए कोमल नहटा का दर्द जलक पड़ा। कोमल नहीं कहा कि शीरदेवी के रिधन की खबर सुनकर वो रात बहर सो नहीं पाए। बोनी और मेरी दोस्ती बहुत गहरी है। तो जब भी बोनी मुझसे बात करते थे। शीरदेवी हुएश्य कहती थी कि मुझे पता चल जाता है कि वो आपसे बात कर रहे हैं। क्योंकि इतने खुशी इतना स्माइलिंग फेस उनका बहुत रेर होता है। तो मैं आते ही कह देती हूँ कोमल है क्या लाहिं पे। पातो आता है